Hello everyone, this is Nilopher Neha Khan and welcome to our youtube channel shikshaalaya. तो इस पार्ट में हम जीके के और बाकी जो भी पार्ट्स रह गए थे उनके बारे में डिस्कस करेंगे। उस जो लाइव वीडियो थी उसमें थोड़ा सा कुछ एरर आ गया था, ठीक है, तो जिसकी वजह से वो स्क्रीन नहीं शो हो पा रही थी। बट यहाँ पर मैं आपको ये पूरा रिकॉर्डेड फॉर्म में दे रही हूँ ताकि आप अपनी तैयारी को अच्छे तरीके से कर सकें। और हाँ, एक चीज़ याद रखिए, प्लीज़ जितना हो सकता है उतना इन वीडियोस को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी वीडियो को। तो यहाँ हम अब बात करेंगे हमारे जीके वाले सेक्शन के बारे में, यानी कि कह लीजिए जनरल अवेयरनेस के भी ट्वेंटी क्वेश्चंस हैं। तो ये ट्वेंटी क्वेश्चंस जो हैं ये हम सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, बिहार और उड़ीसा बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग अलग प्रांतों के रूप में कौन से वर्ष में अलग हुए थे? तो ये कौन से वर्ष में हुए थे? तो उन्नीस सौ बारह में हुए थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बाईस है हमारा, the national calendar based on the Saka era which Chaitra as its first month was drop adopted in the year dash for certain official purpose. तो ये कौन से सन में ऑफिशियली पर्पस से यूज़ किया गया था? तो वो आपका था नाइनटीन फिफ्टी सेवन में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखिए, यहाँ पर ये वाला क्वेश्चन ज़रूर ध्यान रखिएगा कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन है ना आपको जीके वाले हमेशा देखने को मिलते ही मिलते हैं। तो यहाँ पर कार्यकाल के अकॉर्डिंग, ठीक है, संबंधित कार्यकाल यानी कि क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर्स के, यानी कि रिस्पेक्टिव टेन्योर, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग आपको इनका सीक्वेंस में लगाना है, ठीक है। तो मैं एक एक करके आपको है ना ये बता रही हूँ टाइम पीरियड सबका, कौन कब बना। देखिए, अगर आप वीपी गिरी वीपी सिंह की बात करेंगे तो इनका पहली बात तो पूरा नाम जान लीजिए। इनका नाम जो है विश्व प्रताप सिंह नाम है, ठीक है। क्या नाम है? विश्व प्रताप। अब इनका जो इनका जो सिलेक्शन हुआ था वो आपका कब हुआ था? ये बने थे आप, इनका जो टाइम पीरियड था तीन सौ थ्री फोर्टी थ्री डेज का था, ठीक है। ये फोन नहीं बन पा रहा, ठीक है। तो ये सिलेक्ट कब हुए थे? ये आपके सिलेक्ट हुए थे दो दिसंबर नाइन एटी नाइन को, ठीक है। और इनका कार्यकाल खत्म कब हुआ था? दस नवंबर नाइनटीन नाइन्टी को, ठीक है। ये हमारा पहला है वीपी गिरी, ठीक है। इसके बाद हम बात करें आपका एच डी देवे, देव देव है ये, ठीक है, देव है, देव गौड़ा। तो इनका जो इनका जो कार्यकाल था ये बने थे आपके वन नाइन सिक्स में, ठीक है। कब बने थे? एक जून एक जून नाइनटीन नाइनटीन नाइन्टी सिक्स में बने थे और इनका कार्यकाल खत्म कब हुआ था? दो अप्रैल नाइनटीन नाइन्टी सेवन में इनका कार्यकाल खत्म हुआ था, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें ई के गुजराल की, यानी कि इंदर कुमार गुजराल, ठीक है, ये याद रखिएगा, कई बार आपको शॉर्ट फॉर्म में दे देते हैं और हमें समझ नहीं आता, ठीक है। तो ये कौन है? इंदर कुमार गुजराल। इनका जो कार्यकाल था तीन सौ बत्तीस दिन का था, ठीक है, तीन सौ बत्तीस दिन का, तीन सौ बत्तीस दिन का। और इनका जो टाइम पीरियड था वो इक्कीस अप्रैल से, ठीक है, इक्कीस अप्रैल नाइनटीन नाइन्टी सेवन को स्टार्ट हुआ और कब तक रहा? उन्नीस मार्च नाइनटीन नाइन्टी एट को, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें कौन सा रह गया, चरण सिंह। चरण सिंह की अगर बात करें तो इनका जो टाइम पीरियड था वो एक सौ सत्तर दिन। देखिए ये जो चीज़ें मैं बता रही हूँ ना, इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। एक सौ सत्तर दिन का था और इनका जो टाइम शुरू हुआ था वो अट्ठाईस जुलाई, ठीक है, नाइनटीन सेवेंटी नाइन, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें आपके कौन सा रह गया, चंद्रशेखर। तो चंद्रशेखर की अगर बात करें तो इनका जो टेन्योर था या फिर कह लीजिए इनका जो कार्यकाल था वो दो सौ तेईस दिन का था। इनका जो टाइम पीरियड था ये बने थे दस नवंबर, ठीक है, नाइनटीन नाइन्टी नाइन में, ओ सॉरी नाइन्टी में, सॉरी ये नाइन्टी है, ठीक है। और इनका कार्यकाल नाइनटीन नाइन्टी वन तक रहा, इक्कीस जून तक नाइनटीन नाइन्टी वन तक रहा। अब आप देखिए, अब मैंने आपको बता दिए सारे कार्यकाल, ठीक है, होप सो आप लोग पेंसिल वगैरह लेके बैठे हुए होंगे, ठीक है। तो अगर आप ध्यान दोगे तो सबसे पहले जो प्रधानमंत्री बने वो कौन से बने हमारे, सेवेंटी नाइन किनका था, चंद्रशेखर सिंह का। तो पहले हमारे कौन से हो जाएंगे, चंद्रशेखर सिंह, ठीक है। इनका कार्यकाल क्या था, नाइन सेवन नाइन। इसके बाद अगर हम बात करें एटी नाइन कार्यकाल किसका था, मैंने अभी आपको कार्यकाल बताया ना, तो बताइए एटी नाइन किसका था, तो एटी नाइन आपका था वीपी सिंह का, ठीक है। तो हमारा नंबर वन आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद पांचवें नंबर पे क्या है, चंद्रशेखर आजाद। इनका क्या कार्यकाल था, इनका था हमारा नाइन नाइन जीरो, ठीक है। इसके बाद जो हमारे थे ई, ई के गुजराल, सॉरी, फिर इसके बाद अगर ध्यान दोगे तो दो नंबर, दो नंबर पे कौन है, गौड़ा। तो ये इनका कार्यकाल क्या था, इनका कार्यकाल नाइन्टी सेवन से शुरू हुआ था, ठीक है। फिर इसके बाद अगर बात करें, और सॉरी सिक्स था, ठीक है, सिक्स था, नाइन्टी सेवन तो इंदर कुमार गुजराल का था, ठीक है, ये गौड़ा का। तो उसके बाद अगर बात करें हम नेक्स्ट, तो ये हमारा जो लास्ट कौन सा रहेगा, ई के गुजराल। तो ई के गुजराल का क्या था, नाइन्टी सेवन था, ठीक है, नाइन्टी सेवन, ये याद रखिएगा। होप सो ये चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी। और कोई भी चीज़ आपको लगती है ना डिफ़िकल्ट या फिर कोई चीज़ ऐसी है जो मुझे इम्प्रूव करनी चाहिए, तो आप इजीली मुझसे बता सकते हैं, क्योंकि देखिए मैं आपके लिए चीज़ें कर रही हूँ और आपको चीज़ें समझ आनी चाहिए। एट the end मुझे बस ये चाहिए, ठीक है। इसके बाद ये तो हिंदी में आ गया। फिर अट्ठा दो हज़ार अठारह अगस्त के अंत में केंद्रीय मंत्रिमंडल में रेल मंत्री कौन थे? तो ये पीयूष गोयल थे, सबको पता ही होगा। भारतीय संसद में डैश शामिल नहीं होते, तो देखिए भारतीय संसद में कौन-कौन शामिल होता है, आ, कौन शामिल नहीं होता, तो ये कौन नहीं शामिल होता, मंत्रिमंडल शामिल नहीं होता, ठीक है, मंत्रिमंडल शामिल नहीं होता। इसके बाद अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर 26 की, लोकसभा सचिवालय डैश के अंतिम नियंत्रण में कार्य करता है, तो किसके अंतिम नियंत्रण में कार्य करता है? अध्यक्ष, जो कि है लोकसभा का अध्यक्ष, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, एशियाई खेलों का डैश संस्करण इंडोनेशिया में आयोजित किया गया है, ये करंट अफेयर्स से था वहाँ का क्वेश्चन, तो ये अट्ठारहवां है। उचित विकल्प में हॉकी विशेषज्ञ, देखिए ये सब जो हैं ये क्वेश्चन है ना करंट अफेयर्स के हैं, तो इन्हें हमें करने का कोई फ़ायदा है नहीं, ठीक है। जो करंट अफेयर्स के लगेंगे ना वो मैं निकाल दूंगी। विश्व दर्शन शास्त्र दिवस नवंबर के हर हर डैश गुरुवार को मनाया जाता है, हर तीसरे गुरुवार को मनाया जाता है, ठीक है। ये आपका जीके का क्वेश्चन है, कौन से तीसरे। फिर देखिए ये वाला क्वेश्चन देखिए, इस तरीके के ये वाले तो क्वेश्चन मैं आपको है ना करा दूंगी, एक पूरा फॉर्मेट दूंगी मैं आप लोगों को, जिसमें कि कौन सा जनरल जनरल गवर्नर बना, ठीक है, उसने क्या कार्यकाल किए, उस समय कौन कौन सी पॉलिसीज बनी, इस तरीके को क्वेश्चन पीडीएफ या फिर क्लास में ले लूँगी, जो कि आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहेगी, जीके के लिए भी, प्लस आपका जो सब्जेक्ट है जेएसएसटी वाले सब्जेक्ट के बच्चे हैं वो भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर एटीन ट्वेंटी नाइन में भारत के किस गवर्नर जनरल ने सती के रिवाज को खत्म करने के लिए कानून बनाया था? तो ये कौन है? विलियम बेंटिक। और इनके साथ कौन थे? राजा राम मोहन रॉय, ठीक है, ये भी साथ थे। इन दोनों के, इन दोनों ने ही मिलके सती प्रथा के खिलाफ कानून बनवाए थे, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें माल के भौगोलिक संकेत जीआई के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन गलत है? उस उत्पाद के गुण नहीं है जो मूल के कारण, जो मूल कारण है, ठीक है, तो ये गलत है, ठीक है। फिर इसके बाद अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की आपके, देखिए ये जीके का क्वेश्चन है, लेकिन सब्जेक्ट वाले इस पे ध्यान देंगे क्योंकि आपको सब्जेक्ट में भी ऐसा क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। भारत डैश भारत और पाकिस्तान के बीच वार्ता के बाद 1960 में हस्तांतरित सिंधु जल संधि का भी एक हस्ताक्षर करता था। कौन था? तो विश्व बैंक था। ठीक है, तो कौन था? विश्व बैंक। अब ये हमारा क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने 1 जून डैश से प्रभावी रूप से राष्ट्रीय कंपनी निगम अधि-, अधिकरण गठित किया था, तो दो हज़ार सोलह में। ठीक है, ये S T T securities dash tax का संक्षिप्त रूप है, किसका है? तो लेन देन का। किसका है ये? आपका लेन देन का। क्वेश्चन नंबर आपका ये 35 है। दूध का डैश यह सुनिश्चित करता है कि विटामिन, विटामिन उन उपभोक्ता तक पहुंचे जो कम मलाई वाला दूध खरीदते हैं। तो ये क्या है? किलेबंदी। निम्नलिखित में से प्लास्टिक के गलत गुणधर्म का पता लगाइए। बिजली के अच्छे संचालक, तो गलत गुणधर्म का क्या पता लगाना था, तो इसमें आंसर क्या है हमारा? बिजली के अच्छे संचालक। ठीक है, भारत के गगनयान, देखिए ये जो क्वेश्चन है ये आपका करंट अफेयर्स से है, तो इसे मैं छोड़ रही हूँ, हमारे किसी काम का नहीं है, ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। ये भी हमारा करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। देखिए इन सब में हमें टाइम नहीं देना क्योंकि वीडियो मुझे लग रहा है ना बहुत लंबी हो जाएगी। ये भी आपका करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। ठीक है, तो यहाँ हमारा जीके वाला सेक्शन ख़त्म हो गया है और होप सो आप लोगों के लिए ये जीके वाला सेक्शन अच्छा रहा होगा। और अगर कोई, कोई ऐसी चीज़ है जो कि आप चाहते हो वो भी मुझे बताते रहना। और हाँ, यहाँ इस आ, ये हमारा मैथ्स वाला सेक्शन है। देखिए टू बी फ्रैंक मैथ्स मेरी खुद की इतनी अच्छी नहीं है, तो मैं मैथ्स आपकी सॉल्व नहीं कराऊंगी क्योंकि मेरी खुद भी मैथ्स इतनी अच्छी नहीं है, मेरा सब्जेक्ट एस एस टी ही है। तो ये मैथ्स के कुछ क्वेश्चंस हैं, आप देख लीजिएगा, अच्छे खासे क्वेश्चंस हैं। ठीक है, तो आप लोग खुद कर लीजिएगा मैथ्स के क्वेश्चन। और देखिए मैथ्स के जो क्वेश्चन है ना, जितनी ज़्यादा आप लोग खुद प्रैक्टिस करेंगे ना उतना ही ज़्यादा अच्छा है आप लोगों के लिए। और इसकी मैं एक दो दिन में आपको कुछ मैथ्स का बताऊंगी ज़रूर। क्यों? क्योंकि मैथ्स से रिलेटेड है ना बच्चे काफ़ी परेशान रहते हैं, क्योंकि मुझे पता है ना मेरी भी मैथ्स अच्छी नहीं है, तो काफ़ी डिफ़िकल्टीज देखने को मिलती हैं। जबकि मैथ्स अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो ईजिली आप कर सकते हैं, लेकिन पता है क्या, टाइम कंज्यूमिंग होती है। ठीक है, तो इसलिए मैं तो थोड़ा सा बचती हूँ मैथ्स से। ठीक है, आप कई बच्चे सोच रहे होंगे कि मैम ने मैथ्स को स्किप कर दिया, लेकिन देखिए अभी मैं आपको कुछ गलत पढ़ा दूँ हैं और कुछ कॉन्सेप्ट मेरे, क्योंकि मैथ्स सच में मेरी खुद की अच्छी नहीं है।
हर इंसान हर किसी चीज़ में परफेक्ट नहीं हो सकता, लेकिन हाँ रीजनिंग मेरी बहुत अच्छी है, ठीक है, लेकिन मैथ्स मेरी उतनी ही ख़राब है। तो ये सारे मैथ्स के क्वेश्चन हैं, देख लीजिएगा आप। हैं, इसके बाद हम हिंदी और इंग्लिश और सॉल्व कर लेते हैं, फिर हमारा, अरे देखिए ये चला गया, ये हमारा इंग्लिश शुरू हो गया है, यहाँ से हमारा इंग्लिश शुरू हो गया, ठीक है। अब ये फिलिंग द ब्लैंक्स हैं, ठीक है। Fifty years ago we could not see limits to what we could dash into the ocean और what we could take out, ठीक है। तो इसमें अगर आप सेंटेंस को अगर ध्यान से पढ़ेंगे तो could put into the ocean, ये वाला आपका आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए डबल डबल क्वेश्चन यहाँ पर दिखाई देंगे। देखिए यहाँ पर आपको सेम, सेम मीनिंग बताना है, सिनोनियम्स बताना है जो उसका वर्ड का, ठीक है। तो इसमें डिस्टर्ब का हो गया आपका डिस्टर्ब, डिस्टर्ब। कन्वर्जेंट का यहाँ पर आपको अपोजिट बताना है, ठीक है, अपोजिट। तो कन्वर्जेंट का मतलब होता है जो चीज़ आपको पता हो, और इग्नोरे, इग्नोरेंट का मीनिंग होता है आपका जो चीज़ आपको पता ना हो या फिर कुछ, अ, मतलब जिस चीज़ के बारे में आपको ज़्यादा नॉलेज ना हो, ठीक है, ये वाला। सेकेंड क्वेश्चन, इसके बाद ये हमें पूरा सीक्वेंस में लगाना है, तो इसका सीक्वेंस क्या बनेगा, देखिए, the oil and gas industry has, has complain that the law has helped the development of millions of acres of land, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 65 है आपका, the leaves, the force of the wind turn the leaves upside down, तो इसकी वॉइस चेंज करनी है हमें, ठीक है, चेंज द वॉइस। तो इसकी वॉइस चेंज करेंगे तो आंसर क्या हो जाएगा, the, the leaves were turn upside down by the force of the wind, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर, ये सेम ही क्वेश्चन है, चेंज द वॉइस, इसमें भी चेंज करनी है voice. Sheila replied the blue sari suits you the best, ठीक है। अब इसकी वॉइस चेंज करेंगे तो क्या होगी, Sheila replied that the blue sari suits me the best, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका आ जाएगा, ये क्वेश्चन नंबर है sixty seven, sixty seven question number है, what F and cot phrase would you apply to someone who says I don't need anyone to help me get where, where I want to go. तो इसका आंसर जो आ जाएगा no man is an island, ठीक है। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर ये आपका सिक्सटी एट, सिक्सटी एट, तो सिक्सटी एट अगर आप पढ़ेंगे, a rice crop soaked by the acid rain can be saved if it is raised with clear water, ठीक है। तो जो चावल की फसल है उसे बचाया जा सकता था अगर जो एसिड रेन है वो साफ पानी, साफ पानी की वर्षा होती, ठीक है। तो इसमें कोई भी एरर नहीं है यहाँ पर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर है in fill in the blanks, I cut my finger while slicing onion and it become badly, तो बैडली इन्फेक्टेड क्या आएगा यहाँ पर, badly infected. She has always gone dash creative hobbies like knitting and pottery, तो नीटिंग एंड पॉटरी, तो इसमें हमारा फिल इन द ब्लैंक्स है। She has always gone in for creative hobbies, ठीक है, तो ये आपका आंसर आ जाएगा फोर्थ इन फॉर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका है, देखिए जितनी चीज़ें मैं आपको सॉल्व करा रही हूँ ना, आप लोग भी खुद से सॉल्व ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इन्हें कराने देखने का ही मतलब नहीं है। हाँ, हो सकता है आपको फर्स्ट टाइम में चीज़ें नहीं समझ में आएंगी, लेकिन डे बाय डे जैसे ही आप चीज़ें करते जाएंगे तो मुझे बताते जाइएगा, ठीक है। Before dash money bank have to access the risk involve, ठीक है, तो इसमें क्या आएगा, लीडिंग, कौन सा है, लीडिंग। क्वेश्चन नंबर 73 है अलाक्रिटी, इसमें हमें इसका मीनिंग बताना है, तो इसका मीनिंग क्या है, risk and cheerful readiness. Word written on a top, तो ये एपिटाफ, एपिटाफ, ठीक है, ये है। Question number 75, something no longer in use, देखिए कोई ऐसी चीज़ जो कि यूज में ना हो तो उसका मीन, उसका आंसर क्या होगा, ऑब्सोलेट, ऑब्सोलेट होगा, ठीक है। अब यहाँ पर हमारा शुरू हो गया है हिंदी, आ, नहीं सॉरी हिंदी नहीं है, ये पैसेज शुरू हुआ है। तो देखिए, हाँ एक चीज़ और मुझे बताइएगा कि पैसेज वगैरह जो आते हैं ये लो, ये चीज़ें आपको सॉल्व करवानी है या फिर सिर्फ हिंदी और इंग्लिश के, या फिर प्रीवियस ईयर पेपर्स में पैसेज वगैरह को मैं छोड़ दिया करूँ, क्योंकि पैसेज वगैरह थोड़ा टाइम कंज्यूम करते हैं। आप जैसा कहेंगे मैं वैसा कर लूँगी, ठीक है। अगर पैसेज करवाने होंगे तो पैसेज करवा देंगे, अगर आप चाहते हो कि पैसेज नहीं हो, ठीक है। वैसे तो मेरी मानिएगा तो पैसेज की हम एक दो, जब एग्ज़ाम आपका आने वाला होगा स्टार्टिंग में ही मैं आपको खूब सारे पैसेज दे दूंगी, आप घर पे बैठ के आराम से कीजिएगा, क्योंकि पैसेज में थोड़ा माइंड शांत चाहिए, ठीक है। और कई बार आपको स्क्रीन पे प्रॉपर शो हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये भी थोड़ा सा डिपेंड करता है, ठीक है। हम्म, तो ये हमारे पैसेज के क्वेश्चंस हैं सारे।
ये हमारा सेकंड पैसेज है, दो पैसेज आए हैं, ठीक है। तो ये आपके, ये आपका जनरल हिंदी वाला पार्ट शुरू हो गया है। तो इसमें भी मैं पैसेज नहीं कराऊंगी आपको, ज्ञानाइश, अवतारवाद, लेकिन हाँ जो लगेगा ना मुझे कि अगर आपका ग्रामर से वो सॉरी व्याकरण से संबंधित है तो वो मैं आपको करवा दूंगी, ठीक है। हाँ देखिए ये आ गया ना व्याकरण वाला। तत्सम, तत्सम शब्द बताना है। देखिए तत्सम एक ट्रिक बता रही हूँ, ठीक है, ये इसी से ही मैं भी याद करके बैठी हुई हूँ, ठीक है। तत्सम, तत्सम का मतलब होता है सम याद रखिए, सम से हम याद रखते हैं ना सेम टू सेम, तो सम याद रखिएगा हमेशा लास्ट में। सम का मतलब जो संस्कृत के शब्द हैं जो एज it is ले लिए गए हैं, ठीक है, उन्हें हम कहेंगे तत्सम। क्या कहेंगे? तत्सम। इसके बाद तद्भव की बात करें तो जो हमारे अपोजिट होंगे, देखिए सम याद रखिए तो तद्भव भी याद आ जाएंगे कि जो मतलब जो सेम टू सेम नहीं लिए गए, जिनमें वक्त के साथ बदलाव हुआ है, ठीक है। तो कौन सा, कौन सा शब्द है यहाँ पर, मैं शब्द ही बताना भूल गई आप लोगों को, तो सत्व, ठीक है। तो ये वाला शब्द, और एक और बात, एक ट्रिक और बता रही हूँ कि अगर आपको कुछ नहीं समझ आ रहा ना, हम्म, और आपके पास पता भी नहीं है, तो अगर कोई शब्द आपको आधा, मतलब आधा शब्द दिखाई देना, तो नाइन, एटी से नाइन्टी परसेंट चांसेस यही होते हैं कि वो जो शब्द है वो आपका तत्सम ओ तत्सम होगा, ठीक है। अब बात करें तद्भव, तद्भव जो वक्त के साथ बदल गए, जैसे कि अगर आप चारों शब्दों को देखेंगे, वाश, भक्त, विभूति, ये सारे क्या हैं, ये सारे संस्कृत के शब्द हैं। लेकिन भाई क्या ये संस्कृत का शब्द है? नहीं। ओ क्या ये एज it is है जैसा संस्कृत में है? तो नहीं, ये क्या है, चेंज है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हमारा स्टार्ट हो जाता है 88। निम्नलिखित में से व्यक्तिवाचक संज्ञा कौन सी है? तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या है? गंगा। क्या है? गंगा। कभी-कभी पेन चलना ही बंद हो जाता है। क्वेश्चन नंबर ये सेम था। निजवाचक सर्वनाम है डैश, आ, कौन सा है ये? आपका आप है। कौन सा है? आप। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अव्यय है? तो कौन सा शब्द अव्यय है? इधर देखिए, इन हिंदी की जितनी भी ट्रिक्स है ना, मैं ट्रिक्स ट्रिक्स के माध्यम से आपको सारी चीज़ें करा दूंगी, ठीक है, ताकि आप है ना इस पे देखिए कॉन्सेप्ट पे अलग बात है, लेकिन ये जो पार्ट है ना, कुछ जो ट्रिक्स है वो आप ध्यान रखिएगा, उससे क्या होगा कि लास्ट मोमेंट में ना आपको बहुत हेल्प मिलेगी, ठीक है। और बाकी कॉन्सेप्ट तो मैं आपके हिंदी और रीजनिंग के क्लियर करा दूंगी और सब्जेक्ट की तो मैं करा ही दूंगी, ठीक है। निम्नलिखित में से में कौन सा शब्द अव्यय है? तो ये भी सेम क्वेश्चन था। तेजोपुंज का संधि विच्छेद कीजिए। तेजोपुंज का जो संधि विच्छेद करेंगे तो आप तेजो तेजो जमा पुंज, ये आपका हो जाएगा संधि विच्छेद इसका, ठीक है। कभी भी कोई भी अगर विच्छेद करना हो ना तो उसे शब्द को मन में तोड़ लेना, ठीक है, अगर मीनिंगफुल बन रहा हो तो तो ठीक है। बीचों बीच में समास है, कौन सा है? अव्ययी भाव समास। कौन सा है? अव्ययी भाव समास। बीच निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? पुल्लिंग कौन सा है? आलस्य। देखिए जब आपको पुल्लिंग और स्त्रीलिंग में कुछ समझना है ना, देखिए ये सारी चीज़ें ना मैं अपने टाइम पे यूज़ करती थी, तो ये इसी वजह से बता रही हूँ आपको। तो क्योंकि आप हर कॉन्सेप्ट याद नहीं रख सकते ना एग्जाम हॉल में, तो जो शब्द आप सेंटेंस बना के देखिएगा, ठीक है। आलस्य आता है, आता आ रही नहीं होता, आता है, तो ये हमारा पुल्लिंग हो गया, ठीक है, ये याद रखिए। जैसे अगर हम इसका सेंटेंस बनाएं, आदत हो गई है, तो ये क्या है? स्त्रीलिंग। आग, ठीक है, आए, आए आती आती है, या फिर कोई भी सेंटेंस ऐसा बनाए। देखिए सेंटेंस आपको ये, लेकिन ये ऐसी बात है कि ये ट्रिक है ना कई बार फेल भी हो जाती है, तो आपको कॉन्सेप्ट पे क्लैरिटी होनी चाहिए। अगर आपका बन रहा है तो, तो ठीक है, लेकिन कॉन्सेप्ट पे ज़रूर ध्यान देंगे। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? तो ये सेम क्वेश्चन आ गया है। अभिमान में उपसर्ग, देखिए उपसर्ग और प्रत्यय, यहाँ पर एक चीज बता देती हूँ। उपसर्ग का मतलब होता है जब हम बात करते हैं आगे वाले की, तो अभिमान में क्या हो गया? अभी उपसर्ग हो गया, ठीक है। और अगर हम यहाँ पर अभिमान में अगर हम प्रत्यय की बात करते तो प्रत्यय क्या होता? और सॉरी अभिमान कह रही हूँ, अभियान है, सॉरी। देखो पढ़ते पढ़ते कई बार ऐसे भी मिस मिस हैपनिंग हो जाती है कि आप शब्द आपको सही दिख रहा है लेकिन आप पढ़ गलत रहे हो, ठीक है। तो अभिमान है ये, अभियान है, तो अभी क्या हो गया, इसका उपसर्ग हो गया, और यान क्या हो गया, प्रत्यय हो गया।
ससुराल में प्रत्यय, अभी जैसे मैंने आपको ये चीज़ बता दी थी ना कि कौन सा क्वेश्चन है, ये बता दिया ना, प्रत्यय क्या होता है, पीछे वाला, ठीक है। तो ससुराल, राल तो होगा ही नहीं, ठीक है, वाल भी नहीं होगा, वाल का साउंड नहीं है, सा भी नहीं होगा। तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आल आपका हो जाएगा, ससुर जमा आल, ठीक है। संधि विच्छेद करके देख लीजिएगा, तब आपको सारी चीज़ें समझ आने लग जाएंगी। तालाब का पर्यायवाची पद्माकर, ठीक है, थोड़ा पर्यायवाची ये सब चीज़ें देख लीजिएगा। स्वावलंबी का विलोम शब्द है परावलंबी, ठीक है। ये ऐसे क्वेश्चन है ना जो आपका हर जगह देखने को मिलते हैं, जो सबके, जो सबको समान भाव से देखता हो, ठीक है। तो समदर्शी क्या है, समदर्शी। क्वेश्चन नंबर है, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए जो बिल्कुल परफेक्ट लिखा हो। क्या हम राजनीति ऐसे लिखते हैं? बताइए मुझे, राजनीति ऐसे लिखते हैं? नहीं। ऐसे लिखते हैं? नहीं। यहाँ पर ई की छोटी, बड़ी ई की मात्रा है, ठीक है। ऐसे लिखते हैं? नहीं, यहाँ पर इसमें गलती कर दी, तो राजनीतिक ऐसे लिखते हैं, ठीक है। ये हमारा हंड्रेड क्वेश्चन, मेरे, मेरे तुम्हारे घर, सॉरी, मेरे को तुम्हारा घर पसंद है, ठीक है। तो मेरे को, पहली बात तो अगर आप हिंदी देखेंगे, कई बार लोग ऐसे बोल देते हैं आज मतलब घर वर में, ठीक है, लेकिन ये हिंदी में अगर देखेंगे तो हिंदी में ये चीज़ गलत है, मेरे को नहीं होता, यहाँ आएगा मुझे, मुझे तुम्हारा घर पसंद है। तो ये आपका क्या हो गया यहाँ पर, तो यहाँ एरर किस में था, तो मेरे को में, ठीक है। इसके बाद हमारा सब्जेक्ट का क्वेश्चन शुरू हो जाते हैं, ठीक है। सब्जेक्ट के क्वेश्चन हैं, ये सब्जेक्ट के क्वेश्चन मैं आपको टीजीटी एसएसटी वाले जो बच्चे हैं उनके लिए मैं कराऊंगी। और होप सो अभी ये जो वीडियो है वो आप लोगों के लिए यूज़फुल रहा हो। मैंने कोशिश बहुत की है कि आपके लिए बहुत अच्छी ऑथेंटिक चीज़ें मैं प्रोवाइड कर सकूं, लेकिन हाँ, मुझे अगर कोई चीज़ें ऐसी हैं जो कि कमी आपको लग रही हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना, ठीक है। और रही बात और चीज़ों की, तो कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, और मुझे टाइम, ठीक है, लास्ट में आप लोग कमेंट करना कि टाइम क्या रखना है क्लास का, ठीक है, उसी के अकॉर्डिंग फिर चीज़ें करेंगे, क्योंकि मुझे नोट्स बनाने में भी थोड़ा टाइम लगता है, थोड़ा क्या बहुत टाइम लगता है, क्योंकि बहुत सी चीज़ें पढ़नी पड़ती हैं, ठीक है।
लेकिन बहुत ऑलमोस्ट काम कंप्लीट हो चुका है और जो भी काम रह गया है वो भी मैं कर दूंगी, ठीक है। तो होप सो ये वीडियो या कह लीजिए ये लेक्चर आपको पसंद आया हो। और बाकी अगर कोई ऐसी चीज़ है जो आप चाहते हो कि मैं आपको करवाऊं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। बस आप लोगों से रिक्वेस्ट यही है कि डे वन से तैयारी करते रहें। इंशाल्लाह मैं डेली आप लोगों के लिए क्लासेस जनरल पेपर की और सब्जेक्ट की भी, ठीक है, एसएसटी वाले बच्चों के लिए सब्जेक्ट की और जनरल पेपर वो तो सबके लिए ही मैं प्रोवाइड कर दूंगी। और लेटेस्ट जो भी आपके ऑनलाइन एग्जाम्स हो रहे हैं वो सारे करवाऊंगी। और होप सो ये चीज़ें आपके लिए यूज़फुल रही हों और वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है जितना हो सके इतना उतना इन वीडियोस को शेयर करें, क्योंकि सीरियसली बहुत मेहनत लगती है इन चीज़ों को करने में, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं आपको आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें and thank you for watching.